मैं तो कहता हूँ दोस्तों एक चीज समझ लो, LG, Voltas, Blue Star, Daikin, Panasonic, Air, इन सब AC पे डिपेंड नहीं करता है कि वो पैसे आपके कितने बचाएंगे। डिपेंड ये करता है कि आपको नॉलेज कैसी है और आप किस AC के बारे में कितना जानते हैं, तभी आपके पैसे शुरुआत में और बाद में बच सकेंगे। आज की डेट में अगर आप एक नया AC लेना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आपको AC लेना है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि इसमें आपको आइडियाज मिलेंगे, वो आइडियाज जो आपके काफी सारे पैसे बचाएंगे, जो कि मेरा खुद का एक सेल्फ एक्सपीरियंस है इसी फील्ड के अंदर। मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपके पैसे बचाने में पूरी हेल्प करूंगा और ये भी कवर करूंगा बाद में जब आप AC ले लेते हैं तो आपके बिजली के बिल से लेकर उसकी सर्विस या उसके जो गैस के चार्जेस या अन्य चार्जेस जो लगते हैं उन सभी से आप किस तरीके से बच सकेंगे ज्यादा पैसे भरने से, और किस मॉडल पर जाने के बाद आपको ये सारी सर्टिफिकेशन मिलने लगेगी। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में, और वीडियो को पूरा देखें दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले कंक्लूजन ये होता है कि हम window AC लें या split AC लें। देखो दोस्तों, डिपेंड ये करता है कि आपके काफी सारे पैसे कैसे बच सकें लगाने से पहले भी और बाद में भी। अगर आपको window AC लगाने का काफी अच्छा स्पेस है तो आप window AC इंस्टॉलेशन कराएं, क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ, आप अगर AC purchase करते हैं, मान लीजिए window AC के साथ जो भी एसेसरीज आती है उस बॉक्स के अंदर, आपका उसी के अंदर प्रॉपर इंस्टॉलेशन हो जाता है। ये फायदा होता है, आपको एक्स्ट्रा किसी भी मतलब कॉपर पाइप की जरूरत ही नहीं पड़ती इसके अंदर, तो आपके एक्स्ट्रा चार्जेस आएंगे ही कैसे। अब इस केस के अंदर आप अगर split AC लगा ले तो आपको लगाने की इच्छा स्प्लिट, और जहां पे window AC लग नहीं सकता वहां पर होता क्या है, अगर आपका आउटडोर यूनिट काफी दूर है, आपको उसके अंदर 10 फुट या कुछ ऐसे समथिंग उसमें कॉपर पाइप आता है, जो कि आपके split AC से लेकर आपके विंडो आउटडोर यूनिट तक फैन तक जाता है। अगर आपका वो काफी दूर है आउटडोर यूनिट split AC से, तो आपके जितने भी एक्स्ट्रा पाइप वहां पे लगेंगे तो उसके चार्जेस किए जाएंगे, और वो चार्जेस साढ़े सात सौ से लेकर नौ सौ पर मीटर होते हैं कॉपर के, जो काफी ज्यादा हाई लेवल के चार्जेस होते हैं। तो इन सारी चीजों से आपको बचना है दोस्तों। अगर आपका कम से कम में काम हो सकता है तो वो जरूर करवाएं। अब बात यहाँ पर ये रहती है दोस्तों, आपको कौन सा वाला AC लें, अगर आप window AC या आप split AC, तो इनमें से कौन सा लें, एल्युमिनियम लें या आप कॉपर वाला लें। देखो दोस्तों, इसके अंदर अगर आपको लेना है तो आप सीधा कॉपर AC लें, क्योंकि कॉपर AC ही एक ऐसा बेटर AC होगा जो कि आपको लॉन्ग टर्म आपका पैसा सेव करेगा। उसकी लाइफ टाइम जो स्टाइल होती है अभी लॉन्ग कवर कर लेती है। अब यहाँ पर होता है दोस्तों कि window AC जो होती है ना, सॉरी window AC कह रहा हूँ, एल्युमिनियम जो होता है, पाइप जो होती है, वो लॉन्ग टर्म नहीं होती, कुछ समय के बाद काफी ज्यादा प्रॉब्लम कर जाती है, लीकेज हो जाती है, कुछ बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। यहाँ पर आपके पैसे खर्च होते हैं और इसके अंदर जो चार्जेस होते हैं काफी हाई लेवल के, दस दस हजार रुपए से ऊपर के चार्जेस आ जाते हैं। तो मैं इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कॉपर AC ही लें, चाहे आप विंडो लें चाहे आप लें split AC, जिस भी AC के साथ जाना AC के साथ जाना चाहते हैं। और दूसरी चीज, अगर आपके पास कोई इंस्टॉलेशन वाला आता है और इंस्टॉलेशन वाला आता है तो आप उसके बिल के पीछे जो भी प्राइजेस है उस प्राइजेस को देखे ही उसको पैसा पेड करें, क्योंकि आजकल ज्यादा फ्रॉड स्कैम इसी में हो रहा है। मेरे साथ भी हो चुका है कि वो मतलब स्कैम करने वाला कर जाता है, अगर उसके पीछे बिल पेड के पीछे सारे चार्जेस मेंशन होते हैं किस पर मीटर के वायर के क्या चार्जेस हैं और पाइप वायर के और ड्रेन पाइप वायर के, इन सबके चार्जेस मेंशन होते हैं। उन सारे चीजों को देखने के बाद ही आप किसी को भी पेमेंट करें। ये सबसे बड़ा नोट करने वाला मुद्दा है, नहीं तो आपका कोई भी पैसा एक्स्ट्रा काट के इंस्टॉलेशन में लेके चला जाएगा। और दोस्तों AC लेने से पहले आप कोई भी AC में ये देखें कि उसकी अंदर कॉपर है, वो डुअल इन्वर्टर है, सिंगल इन्वर्टर। आप सिंगल इन्वर्टर भी लेना चाहे तो कोई दिक्कत नहीं, वो भी बहुत बेटर होता है। उससे बिजली शॉर्ट आउट होने से या आने जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता। Inverter AC इसीलिए बनाए गए हैं, ठीक है। और आपका बजट जैसा है, आप अपने बजट के अंदर कोई Inverter AC मिल रहा है आप उसको ले लो। उसकी नॉइस लेवल अगर अच्छी खासी नॉइस लेवल है, वो आवाज ज्यादा नहीं करता, तो उसको भी देख लो। और दूसरी बात उसका ये देखो कि उसका गैस जो कॉपर गैस ऑयल कॉइल होता है उस पर देखो कि वो ज्यादा उसमें खर्चे कितने आते हैं। अगर आपका लीकेज हो गया इन फ्यूचर गैस तो आपके खर्चे कितने आएंगे, उसका महंगा पड़ेगा या सस्ता कॉस्ट पड़ेगा, इन दोनों चीजों का बातों का ध्यान दें, क्योंकि ये चीजें जो होती हैं बहुत ज्यादा देखने वाली चीजें होती है कि वो लीकेज होने के बाद आपके चार्जेस उस वाले AC के गैस को भरवाने में क्या लगेंगे, इस चीज का भी आपको ध्यान देना है। नॉर्मली सर्विस जो होती है एक साल में तीन या चार आपको सर्विसेज किसी भी AC के साथ फ्री मिल जाती है। उसके बाद आपको नॉर्मली जो सर्विसेज होती है तीन चार महीने के बाद आप जैसा करवाना चाहते हैं वहां पर आपको नॉर्मली चार सौ रुपए से पांच सौ रुपए आपसे पे किए जाते हैं आपकी तरफ से, तो वो पेड सर्विसेज आ जाती है एक साल खत्म होने के बाद। उसके बाद जो भी आपका खर्चा जो होता है दोस्तों वो होता है इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर। अब इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर होता है कैसे, आज के डेट में जैसे कि मेरे पास एक AC है जिसका नाम जो सैमसंग का डुअल सैमसंग का dual inverter AC five star का मैंने लिया था सेविंग के लिए, और यहाँ पर मैंने इस AC को इसलिए लिया क्योंकि मैं अपनी पावर सेविंग को कंजप्शन कर सकूं। अब ये साल भर के अंदर साढ़े चार सौ किलो वाट आवर मतलब कंजप्शन करता है, बचा लेता है। तो इसमें होता गया, इसमें एक मतलब कंप्रेसर, कंप्रेसर ही डिपेंड करता है AC का, वो कितने पे रन कर रहा है और उसकी रन करने की स्पीड कैसी है। देखो आप अगर चौबीस, अठारह या सोलह पे चला रहे हो AC को तो उसका कंप्रेसर हाई लेवल पे चलेगा हंड्रेड परसेंट पे, तो उससे बिजली का बिल ज्यादा आता है। अगर अब उस कंप्रेसर कूलिंग होने के बाद अब उस कंप्रेसर को आप चौबीस पे, छब्बीस या पच्चीस लेवल पे चलाओगे तो कंप्रेसर की स्पीड कम हो जाएगी। कम होने की वजह से आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल पर प्रभाव ज्यादा नहीं पड़ेगा। तो ये डिपेंड ऐसे ही करता है। ऐसी कुछ फोर इन वन वाले AC आते हैं सैमसंग के अंदर भी और अदर मॉडल में भी। उन AC में ये होता है कि अगर आपके घर के अंदर अच्छी खासी कूलिंग हो गई है तो आप उसको फोर इन वन के अंदर यूज करके कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको सिक्सटी एट और फोर्टी के कंप्रेसर के ऊपर चला सकते हैं। ये फायदे होते हैं AC के अंदर लेने के बाद भी बिजली बचाने के। तो दोस्तों ये फैक्ट्स और इन्फो आपको कैसे लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब करें। साथ।
तो कैसे हैं आप लोग?
एक कहानी है जो सबको सुनानी है, जलने वालों की तो रूह भी जलानी है, इनकी भूख भी तो मैंने ही मिटानी है।